बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ उम्मे मूसा और आप देख रहे हैं Asra Express YouTube and Facebook channel. आज kahani का उन्वान है Waqt Hamesha Aik sa Nahi Rehta। तो इब्तिदा करते हैं। मेरी शादी एक अमीर घराने में हुई। मेरे ससुर दो बड़ी टेक्सटाइल मिल्स के मालिक थे। दौलत की रेल पेल थी, दुनिया की हर आसाइश मयस्सर थी। मेरे शौहर उनकी अकलौती औलाद थे। मैं अपनी किस्मत पर बड़ी नाज़ां थी। कितनी लड़कियां हैं जिनकी ऐसी ख्वाहिशात पूरी होती होंगी। इस घर में हम चार लोग थे, एक मेरे ससुर, एक मेरे शौहर, एक मैं और एक मेरे ससुर की दूर दराज की जानने वाली काफ़ी उम्र रसीदा ख़ातून थी। मेरे शौहर का कहना था कि इनकी औलाद ने इनको दरबदर की ठोकरें खाने के लिए छोड़ दिया और फिर मेरे ससुर उन्हें घर ले आए। उम्र सत्तर अस्सी के लगभग होगी। खामोश फितरत थी, लेकिन बस मुझे उनसे चिढ़ सी थी। मुझे ऐसे मालूम होता जैसे कि मेरी राजधानी में वो एक बोझ हैं, मेरे सपनों के महल में बदनुमा दाग हैं। मैं दबे दबे लफ्ज़ों में अपने शौहर से उनको घर से निकालने का कहती, लेकिन ये ये तो मेरे ससुर का फ़ैसला था। मेरे शौहर उनका कहना था कि उनके घर में दौलत की रेल पेल और बरक़ात अम्मा को पनाह देने के बाद शुरू हुई हैं और अब्बू कभी भी ये बात नहीं मानेंगे। फिर अचानक एक दिन मेरे ससुर को हार्ट अटैक आया और उससे वो इंतकाल कर गए। मेरे शौहर तमाम दौलत के तन तन्हा वारिस बन गए और मैं इस अजीम वरासत की मलका आलिया बन गई। मेरे नाज नखरे देखने वाले थे। ज़मीन पर तो मेरे पाँव ही नहीं पड़ते थे। कुछ दिन बाद जब खुमार कम हुआ तो फिर मेरी सुई अम्मा पर अड़ गई। रोज़ शौहर के कान भरती, जो रफ्ता रफ्ता झगड़ों में तब्दील हो गए और एक दिन शौहर ने भी मेरे आगे हथियार डाल दिए।
मैंने अगले दिन सुबह अम्मा को साफ साफ जवाब दे दिया। वो खामोश थीं, लेकिन आंखों में आंसू थे। फिर वो कुछ बताए बगैर घर छोड़कर चली गईं। मेरा और उनका कोई मुकाबला न था, लेकिन मैं ये यकतरफ़ा मुकाबला जीत चुकी थी और फ़तह के नशे से सरशार थी। अभी अम्मा को गए हफ्ता ही गुज़रा था तो मेरे शौहर इंतहाई परेशान घर आए। मालूम ये हुआ कि मेरे ससुर पर काफ़ी बैंक कर्ज़ा था। इसके अलावा लोगों का उधार भी था। चाइना का टेक्सटाइल इंडस्ट्री के मुकाबले में आने से हमारे कारोबार पे काफ़ी असर पड़ा था। जल्द ही एक फैक्ट्री बेचनी पड़ गई, लेकिन मेरा दिल अब भी मुतमईन था कि कारोबार में तो उतार चढ़ाव आते ही रहते हैं। महीना ही गुज़रा था कि दूसरी फैक्ट्री भी बेचनी पड़ गई। बैंक ने अपने कर्ज़े के बदला मकान फ़रोख्त करवा दिया और हम एक छोटे किराए के मकान में मुंतकिल हो गए। मेरे शौहर ने बची कुची आमदनी से एक छोटा स्पिनिंग यूनिट ख़रीद लिया और इस तरह ज़िंदगी का पहिया चलना शुरू हुआ। मेरी सब शाहाना इमारत ज़मीन बोस हो चुकी थी। मुझे एहसास जुर्म ने घेर लिया। मैंने एक बेबस, लाचार और ज़ईफ़ औरत को बेघर कर दिया था। मेरा अपना सपनों का महल बिखर कर रह गया और ये ज़वाल अम्मा के जाने के बाद ही शुरू हुआ। मुझे अपने ससुर की बात दुरुस्त मालूम होने लगी। जिस तरह अरूज अम्मा के आने से शुरू हुआ था, इसी तरह अम्मा के जाने से रुखसत हो गया। हमको समझना चाहिए, हमारे घरों में बुज़ुर्गों से ही बरकत होती है। बुज़ुर्गों की दुआ दुआएं ही होती हैं जिनकी वजह से घर में खैर बरकत होती है। अल्लाह पाक बुज़ुर्गों का साया हमेशा हमारे सरों पर कायम रखे। आमीन सुम्मा आमीन। आपको हमारी video कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप ऐसी ही मोटिवेशनल और इस्लामिक वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही घंटी के निशान को दबा दें ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।